नई फसल की आवक शुरू होने से पहले गेहूं के दाम में अच्छी बढ़ोतरी देखने को मिली है। दरअसल केंद्र सरकार द्वारा एक मार्च से खुले बाजार बिक्री योजना के तहत गेहूं की बिक्री बंद करने का संकेत दिए जाने से थोक मंडियों में 24 फरवरी से 1 मार्च वाले सप्ताह के दौरान खाद्यान्नों के दामों में अच्छी खासी बढ़ोतरी देखने को मिली है। दिल्ली में यूपी राजस्थान के गेहूं का भाव एक सौ रुपये बढ़ गया है और एक सौ रुपये बढ़कर 2550 से 2625 रुपये प्रति क्विंटल पर जा पहुंचा है। वहीं मध्य प्रदेश की मंडियों में भी गेहूं के दाम में ढाई सौ रुपये तक का उछाल दर्ज किया गया है। इंदौर मंडी में गेहूं एक सौ ग्यारह रुपये तेज होकर इक्कीस सौ से इकतीस सौ इकसठ रुपये प्रति क्विंटल देखने को मिला। तो वहीं खंडवा में भी सौ रुपये की बढ़त देखने को मिली और भाव बाईस सौ से पच्चीस सौ रुपये प्रति क्विंटल पर जा पहुंचा। वहीं हरदा में भी ढाई सौ रुपये तक का उछाल देखने को मिला और भाव बाईस सौ पिचहत्तर से छब्बीस सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल पर कारोबार करते दिखाई दिए। राज्य की अन्य मंडियों में भी गेहूं के दाम में 10 से 50 रुपए तक की मजबूती दर्ज की गई है। राजस्थान के कोटा में गेहूं का थोक mandi bhav तीन सौ रुपये उछलकर तेईस सौ रुपये से उनतीस सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल हो गया, जबकि बूंदी में भी पचास रुपये की बढ़त रही, मगर बारह में दाम पिचानवे रुपये घट गया। वहीं उत्तर प्रदेश में गेहूं का मूल्य एक सौ चालीस रुपये बढ़कर चौबीस सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल हो गया। वहीं शाजापुर, हरदोई, सीतापुर और गोंडा मंडी में भी गेहूं के दाम में 20 से पचास रुपये प्रति क्विंटल का सुधार दर्ज किया गया। महाराष्ट्र की जालना मंडी में गेहूं का दाम सौ रुपये गिरकर बाईस सौ से उनतीस सौ रुपये प्रति क्विंटल रह गया। वहीं उत्तर प्रदेश में एक मार्च तथा राजस्थान में 10 मार्च से गेहूं खरीदने का निर्णय लिया गया है। सरकार ने गेहूं का उत्पादन 1120 लाख टन से कुछ अधिक होने का अनुमान लगाया है, जो नियत लक्ष्य 1140 लाख टन से कम है, लेकिन पिछले सीजन के उत्पादन से ज्यादा है। गेहूं की कुल सरकारी खरीद का लक्ष्य भी पिछले दो साल की तुलना में छोटा रखा गया है, जिसका घरेलू बाजार पर मनोवैज्ञानिक असर पड़ सकता है। वहीं मार्च का मौसम गेहूं की फसल के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण साबित होने वाला है। उद्योग व्यापार क्षेत्र की फिलहाल निगाहें इस पर है। Bureau report, market times TV.